अपने आप सीधा सीधी जो है ना अपने हस्बैंड के पास जाए, बच्चा तो इसको देना ही पड़ेगा, नहीं अपने जाएगी तो जाना ही पड़ेगा। चूँकि seema haider एक विवादित औरत है, यहाँ पाकिस्तान से आने के बाद तरह तरह के विवादों में भारत को फंसाना चाहती है। अरे गोली आ, मिलता था किसे पाकिस्तान से यदि मिला तो गोली का किस तरह जवाब दिया गया उसे पाकिस्तान नहीं जानता है। ये वकील को थोड़ा समझना चाहिए ना।
नमस्कार, मैं हूं सिमरन और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Saugandh TV में। हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ संपादक जी। तो सर, जैसा कि ये खबरें बहुत सुनने में आ रही हैं कि ghulam haider के जो वकील हैं मोमिन मलिक, उन्होंने कहा है कि इस महीने के आखिरी, अक्टूबर के आखिरी में ghulam haider जो है वो भारत तक आ जाएंगे और अगर ऐसा नहीं भी हो पाता तो वो उन्हें लेकर आएंगे। लेकिन एक तरफ जो सीमा है वो ये कहती हुई नज़र आ रही हैं कि मैं अपने बच्चों को किसी को भी नहीं दूंगी। किस हद तक सही है?
देखिए, अब ये तो कोर्ट का थोड़ा मामला होता है और seema haider के कहने से कोई कानून नहीं बदल जाएगा। कानून ने जो अपना रुख ले लिया है वो तो इसे मानना ही पड़ेगा, किसी भी सूरत में इसे पाकिस्तान जाना ही पड़ेगा। उसका हस्बैंड आ रहा है और मैं ये चाहूँगा जो वो अब विवादों में न फंसे, क्योंकि इसका हालचाल भी बहुत संदिग्ध लग रहा है। इसलिए मैं चाहूँगा जो ये अनाप शनाप जो ये सोच रही है ये नहीं सोचे और अपने आप सीधा सीधी जो है ना अपने हस्बैंड के पास जाए। बच्चा तो इसको देना ही पड़ेगा, नहीं अपने जाएगी तो जाना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं है जो नहीं जाना पड़ेगा। कोर्ट के भी दायरे में ये आ चुका है। लाख इनका वकील चाहे कोई वकील कुछ कह दे उससे कोई बात नहीं बनती है। कोर्ट इसे लगातार दबाव दे रहा है और इसके लिए प्रमुखता ये होगा जो ये भारत से जल्दी से जल्दी विदा हो, ठीक है। इसके लिए अब इस पर कोई कटाक्ष करना बहुत बोल चुका हूँ, मतलब बहुत बात हो जाती है। चूँकि seema haider एक विवादित औरत है, यहाँ पाकिस्तान से आने के बाद तरह तरह के विवादों में भारत को फंसाना चाहती है। इस विवाद से भारत बचेगा ही और कोर्ट और कानून भी यहाँ का कोई चीज़ है, पाकिस्तान नहीं है ये, ये भारत है और भारत में कानून का लोग सम्मान देता है, इसलिए इसको भी सम्मान करके सीधा सीधी पाकिस्तान जाना चाहिए।
लेकिन सर, कहीं ना कहीं जो seema haider के वकील हैं एपी सिंह, वो तो ये कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि हर बार पाकिस्तान से गोलियां मिली हैं, इस बार डोली मिली है, तो उसका हंस के स्वागत करना चाहिए हमें।
वो आज से ये बात नहीं कर रही है, वो बराबर ये बात उसका वकील कह रहा है। जो पहले गोली मिलता था अब डोली मिला <clears throat> मिला है। अरे गोली आ, मिलता था किसे पाकिस्तान से यदि मिला तो गोली का किस तरह जवाब दिया गया उसे पाकिस्तान नहीं जानता है। ये वकील को थोड़ा समझना चाहिए ना। इस पर जो है ना ऐसा ऐसा बयान नहीं देना चाहिए। ये डोली जो है ना कोई हिंदुस्तान का होता तो उसे समझा जाता, ये पाकिस्तान का डोली है तो कोई इतिहास में है भारत में जो ऐसा घटना हुआ है जो वो डोली आया है उसे स्वीकार कर लिया है भारत। ये कदापि नहीं स्वीकार होगा भारत के लोगों को और वकील को, उसके वकील को ऐसा अनाप शनाप बयान से वो बचे ताकि भारत का संप्रदा बचा रहे। जो ऐसे ऐसे लोग भारत में भी रह रहे हैं जो उसका पक्ष लेता है, वो ठीक बात नहीं है। ये इसका जो वकील है पी सिंह जी, वो बहुत ही जालिम आदमी है, वो दूसरे टाइप आदमी है। आपने देखा जो निर्भया कांड में जो उसका अपराधी था, उसका ये वकील था। इस देश में कानून का दायरा है। इस देश में तो जो अपराधी होता है, जो मान लीजिए ऐसे मोस्ट वांटेड होता है बलात्कार के मामले में, तो वैसे में वकील को भी उसका केस नहीं लेना चाहिए। और ऐसे ऐसे जो केस लेता है वो एपी सिंह टाइप वकील जो है, इसे कोर्ट भी बहिष्कृत किया हुआ है और तरह तरह के विवादों में ये अपने आप फंस रहा है। तो ऐसा इसका नहीं चलेगा, ये जलील नहीं चलने वाला है। भारत से seema haider को किसी भी कीमत पर जाना ही पड़ेगा। ठीक है।
तो जैसा कि सुना आपने कि एक तरफ मोमिन मलिक कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि गुलाम हैदर तो भारत आएंगे, अपने बच्चे लेके जाएंगे, लेकिन सीमा दूसरी तरफ कहती हुई दिख रही हैं कि मैं अपने बच्चे किसी को नहीं दूंगी। ऐसे में आपको क्या लगता है कि गुलाम हैदर कब तक भारत आएंगे और आएंगे तो क्या अपने बच्चों की कस्टडी उन्हें वापस मिलेगी या नहीं? कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए आप Saugandh TV के साथ।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।